यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ जजर पहुंची पूर्व चिक्षा मंतरी गीता भुकल ने बीजेपी सरकार पर जम कर निशाना साथा सरकार के बीटी बचाओ बीटी पढ़ाओ अभ्यान पर सवाल खड़े करते हुए उन्होंने कहा कि सरकार के मंतरी की पुत्रवधू ही सुरक्षित नहीं है तो परदेश की बेटियां कैसे बचेंगी द्रसल राज्य मंतरी किशनवेधी की पूर्व की पुत्रवधू ने अपने सस्राल वालों पर टाचर करने और घर से निकालने की आरूप लगाए थे राहूल गांधी के अक्रोश रहली को लेकर गीता भुकल ने कहा कि परदेश से हजारों की तादाद में कारे करता जाएंगी पुर्व सीयम हुड़ा पर ही रहेगी ज्यादा भीर ले जाने की जिमेदारी और साथ ही वहीं सीयम के जजजर दौरे को फ्लॉप बताते हुए गीता भुकल ने कहा कि दो बार मुख्य मंत्री जी जजजर पहुंचे लेकिन फिर भी परदेश वासियों के हाथ खाली रहे भी यहां आगया फिया बैटी बचाओ का नारा दिया चाना था वाकिए ही बेटीं को बचाने की बात पड़ रहे है बेटी आंक रहे बात पढ़ रही है, बेटियों बवों के साथ साथ माता पिता को भी बचाने का हालत यहां पर हो गई है, जो कि उटनाओं में इंसिडेंट हुआ, एक बेटी के साथ रेप हुआ, उसके बाद उसके पिता के साथ हुआ, काठ वा में हुआ, आज हर्याना में कितने जाला मंत्री जी के दौरे तो अधिकारियों के सिवाए आम जनता के मिलते ही नहीं, कह रहे हैं कि सीम विंडो, सीम विंडो है तो फिर हो चाहे सीम साथ खुदा है या सीम विंडो के टैस लोग डाले, तो लोग तंतर भी हो और सरकार का खाया पर होता है, जब प्रडेश के मुख झाले, प्रlä ङल झाले, प्रrä घ्तर विंडोρι, तो रहे हैं शाले, तो झाले, तो झाले, तो विंडो audio के दित ही है विंडों